नमस्कार मैं आशोक व्याज़ और यह मेरा स्ववाग है कि सत्संग की सरिता जो वातसल्य ग्राम से प्रवाइत हो रही है उसका आनंद लेने का अवसर दीदीमार इतंबराजी के साथ हमें मिलने वाला है वातसल्य ग्राम में जो एक ब्रह्मय यग्य जो चल रहा है उसके समन्द में कुछ बताएं और उसके साथ किस तरह से जो अमेरिका में या अन्य देशों में रहने वाले हैं वो भी ऑनलाइन जगत के कारण बहुत सहष्ता से जूड़ सकते हैं उस समन्द में भी कुछ आप मा जा रहा था कि अभी क्योंकि हम पब्लिक में जन्ता में जानी सकते कारिकरमों के आयोजन भी नहीं हो सकते तो मैं यदिपी कभी भी ऐसे लाइव कर भी फेस्बुक बगारा पे नहीं रही हूं ऐसे कुछ-कुछ संदेश मेरे जाते रहते हैं मेरा सोचल मेडिया से कोई ले यह ख्याल आता है वियास जी क्योंकि हमारे देश में बहुत बड़ा दंश है जो मैं मैसूस करती हूं कि हमारे समाज में जो वर्ण बेवस्था को लेके उसको उसका धुर्पियों किया गया जिस तरह आर जातिये विद्वेश जिस तरह राजनीती की चाशनी चड़के इस देश की अंतर आतमा को विखंडित करता रहा वो मेरे चित चेतना का बहुत बड़ा चिंतन का विशे रहा क्योंकि बहुत सारा ऐसा समाज है जो दिग ब्रहमितों के इदर उदर भट करा है और आप देखो कि धर्म की दुकाने चलाने वाले लोग वो भी जनता को भेड़ बक्रियां समझ कर मतलब हिंदू जाती एक बड़ी पसल है जिसको जो चाहे वो काट ले और बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों को लगता है हमें किसी चीज का अधिकार नहीं है हमें रग्यो-पवित धारण करने का अधिकार नहीं है तो मेरे मन में कई बार ये आता रहा कि वहीं क्यों ना आप पूरे ब्रह्मांड को कुंद समझें और अपने सदकर्मों की आहोती ही दें जिससे सारी स्रिस्टी का कल्यान हो और हमारा भी कल्यान हो तो बहुत वर्षों से मेरे हिरदे में एक भाबना रही आप देखो की हमारे देश में बाहर से तो खत्रे बहुत है पर हमारे अंतर कल्या भी बहुत हैं हमारी भातों को लेके बड़ी सुच्टता नहीं है चाहे हो करमकान्द को लेकर और धार्विक गतिविदियां या हमारे दर्म की विधा, कैसे हमारी जिन्दकी में धर्म करन्ती करता है। तो ये चंद लोगों तक की सीमित हुआ, बाकी सारे लोग कोसों दूर चले गए और वो भ्रमित किये गए। और जब हिंदू ब्रमित होता है, उसकी ताकत कम होती है, तो देश अंदर से टूटने लग जाता है, और शक्त्रो प्रमित हो जाता है। तो मेरे मन में बहुत वर्षों से एक भावना थी, कि क्यों ना सर्व समाज, सारा समाज ये देखके बिना, कि वो किस जाती में पैदा हुआ, उसका अपना क्या पहचान है, वो ब्रम यग्य करे। तो कोई साकल नहीं, कोई सावगरी नहीं, कोई कुंड नहीं, ब्रमांड को कुंड मानना है। और क्योंकि इरदे स्थल पर अंगुष्ठ मातर पर्म पूरुषविराजमान है, हमारा विज् знаешь में कोश। इरदे में है। कि वहां हिर्दे पे हाथ रखना है और दूसरे हाथ को योग मुद्रा में और अभी आप देखो कि ये पौर है हमारे एक दो तीन चार पांचे साथ आख नो दस त्यारा बार तेरा तेरा बार इस मंत्र का ओम स्वाम सर्व मंगला ये स्वाहा करके तेरा बार मंत्र का जाब कर जिसके वीज मंत्र से हम ब्रम यग्य करवाते हैं तो उसके पीछे मेरी यही धारणा थी कि धीरे धीरे पूरा समाज तेरा बार मंत्र जाप करके ब्रम यग्य की अगर हमारे या प्रारंब और होती है ब्यास जी मैं अगर कथा करने कहीं जाती हूँ तो फिर ये होता है कि जिस दिन शवरी का प्रसंग होगा उस दिन सब शवर जाती कहीं लोग भोजन पकाएंगे और वो प्रशाद बाटेंगे और जिस दिन बालमीकी जी का प्रसंग होगा तो बालमीकी जाती कहीं सब लोग भ राजबान होंगे, तो एक कथा अपने आप में एक बड़ी क्रांती हो जाती है, जो समाजिक दूरियां है, वो नस्दीकियां बहुत जरूरी है, हम पास में आके बैटें, ये बहुत जरूरी है, तो ये क्योंकि चिंतन के केंदर बिंदु में एक आत्मता रही, तो उसमें से ये ब्रह्म यग्य की कलपना, के हम इस तरह ब्रह्म यग्य करें, तो फिर हमने सोचा, के चलो एक दिन ब्रह्म यग्य करवाएं, जिस दिन करवाया, उस दिन लगा, क्यों ना 21 दिन किया जाए, तो फिर हम 15-20 मिनिट अपना कुछ पाथे दे देते हैं, और फिर ये ब्रह् तो रस से बर जाता है, यह बहुत सुंदर बीधा है, सुखी करने का प्रयतन हमें सुख दे देता है, उसी भावना से यह कोई बहुत बड़ा कोई कर्मकांड रहस्य आत्म को कोई विशे नहीं है, यह तो पूरे ब्रहमांड को कुंड मान के अपने सदकर्मों की आहुतिया ड संदन और साध्याय आचालियों का आधर सम्मान उसे को ब्रहम यग्य कहा जाता है, बहुत ही सुंदर एक यूं कहना चाहिए अंग्रेवी भाशा का शब्द ले लूँ तो इन्नोवेटिव थिंकिंग जो एक नूतन चिंतन के साथ में परंपराओं को आधुनिक संगरवां से अपनाने की दिशा में ये जो ब्रह्म यग्य है और मैं अगर मेरी स्मुर्टी ठीक साथ दे रही है, तो मंत्र आप ने बताया, ओम स्वाम सर्व मंगलाय स्वाहा, ठीक था? इसके बारे में आप कुछ अगर थोड़ा और सबस्ट करें कि क्या इसमें बाव है यह जो क्या है कि जैसे कि हमारे तंत्र में बीज होता है जब यह जो पूरे शब्द का पूरे मंत्र का बीज है स्वाउम अच्छा जो जो बीज होता है उसका कोई अर्थ नहीं तलाशा जाता जैसे हम ओम का अर्थ नहीं तलाश सकते इश्वर को प्रणव के रूप में हमने तो ऐसे सर्वमंगला भगवती को स्वाम बीज के रूप में हमने अनुभव किया तो पूरे मंत्र का जो बीज है वो स्वाम तो ये स्वाम सर्वमंगला है स्वाग करते हुए जो मैंने थोड़ा सा एक समझी अपनी स्मृति के लिए अच्छे बचन सुनकर प्रसंद हुआ हूँ पर मैं उसके पूर में ही सोदरा दीदी मां कि आपकी स्मृति वो विलक्षन है और विशेश करके जब युवा जो विद्यार्थी आपको सुनते होंगे तो वो भी विस्माई करते होंगे कि कैसे इतने सारे संदर्वेक साथ गुल मिलकर और नूतन प्रेरनाओं के साथ उन अब यह आज आपने या भी हाली में आपने जो स्थूल बद्र के संदर्व को लेकिया करता कई उसमें भी वहराग्य के महत्व की बात भी आई तो नैतिकता जीवन में अनिवार्या है यह आपके प्रवचनों से बार-बार मुझे लगता है रस्माई तासे हम तक आता है अ और इसके अलावा एक और बात है जो बारत के साथ जुड़ी हुई इन दुनों विशेश करके रही है कि जो सादू समाज है उनके प्रती जब कोई दुरभाव होता है या हाली में महाराश्रा में जैसे एक जगन्य अपराद हुआ दो सादू की हत्या का तो इसके बारे में बहुत अधिक जागरुकता के साथ में बुद्धी जीवी खुलकर नहीं बोलते हूं ऐसा एक भाव आता है इस्तिशा में आप मुखर भी रहती है और इसपष्ट भी रहती है क्या मार्ग निर्देश आप देना चाहेंगी जो हिंदू परंपराओं का अवलंबन लेके परियाप्तों के साथ व्हुत्या के साथ में valid के बारे में आप अपकुछ निर्देश परण परणा करें trap घैके अपने पहली बात कहीं ब्यास जी के बुद्धी जी निप benef갈व ए कि उसके कारण है कि भारत के लोगों को बहूत वर्शों से ॥ीमा जहर बाम बंबया फिल्मों ने दिया, हमारी कोई भी किसी भी धर्म का व्यक्ति मसीहा दिखाया गया और हिंदु धर्म के पुजारी को गलात कायरी दिखाया गया और ये धीमा जहर वर्षों से वर्षों से हमारे देश में चला पूरी अगर आप पूरी मनुष्य जाती को देखोगे संपरदायों की धार्मिक दिश्टी से उनमें अपने अपने एक इसपस्टता है पर हिंदु जाती में इसपस्टता क्यों नहीं हुई क्योंकि आजादी के पहले से लेकर आजादी के बाद तक ये पूरे शड़े अंत्रदेश के अंदर आस्थाओं को कमजोर करने के चले कि जो भी आस्था के के अंदर बिंदु रहे उनके प्रती शंशे दिमाग के अंदर पैदा किये और आपको पता है कि बीज बो दिये जाते हैं वर्षों बाद वो फलित होते हैं अभी वो बीज फलित हुए सिक्षा बेवस्था भी पूरी तरह अपने किसी भी हिंदु जाती के बच्चे को देख लो कि वो जिस तरह की सिक्षा के अंदर उसकी सिक्षा हो रही है उसमें धर्म को लेके वहाँ कोई किसी तरह का चिंतन नहीं है हजारों लाखों करोडों लोगों के अंदर कोई एक आदे का पतन भी होता है व्यास जी लेकिन पतन के किसी के पतन के जशन नहीं मनाए जाते और हमारे देश के अंदर मीडिया ने किसी के भी पतन के जशन मनाए और वो ही चटपटी जो है खबरें ज्यादा लोग देखना पसंद करने लगे जो किसी के भी चरित्र को लेकर है किसी की व्यक्तिगत जिन्दगी को लेकर है ये पूरे रास्ट के स्वाध को खराव करने का शड़यंत्र चला और इसके भागीदार सभी है इश्वर उनको छमा नहीं करेंगे वो चाहे कोई भी हूँ किसी के भी नीत स्वार्थ हूँ क्योंकि किसी एक व्यक्ति पहली बात तो यह है कि हमारे आ कभी भी व्यक्ति पूजा नहीं रही लेकिन व्यक्ति पूजा हुई क्योंकि व्यक्ति सिर्फ जरिया होता है व्यक्ति कभी मंजिल नहीं ह का चाहिए वह गुरु की रूप में क्यों ना हूँ, वह सेतू है, आपने उस सेतू पे चढ़ना है और उस पार जाने है, सेतू को पकड़ लिया तो आप उस पार कभी नहीं जा पाएंगे, सीड़िया पकड़ने के लिए नहीं होती, सीड़िया छत को प्राप्त करने के कर दिया है कि दगवान बनना शुरू हो गए और जनता तो आप जानते हो कि हिंदुस्तान की जनता के साथ हूँ बॉआ कि आपके अंदर भी स्वासकी आखों में पटिंगा बांदी गई गले में बड़ा उधारन देती हूँ शायद आपने सुना भी होगा अगर आप ब्रह्मय अग्ये में शामिल होते तो मैं यह कह रही थी कि यह जनता के साथ हुआ और जब आप हजार बार बोलोगे न किसी भी जूट को भी आप सच कहके हजार बार बोलोगे तो वो जूट भी सच लग जाएगा ऐसी कुछ घटनाएं भी हुई कि लोगों ने धर्म को धंदा बनाया परिवार पालने का जरिया बना लिए और चंता ऐसी भोली भाली है कि वो भोली भाली जंता किसी के भी पीचे मतलब लोग बात करते हैं कि भया तुमारे एक लाख शिश्चे हैं तुमार सारे लोग ऐसे हैं संत शक्तियां ऐसी हैं जिनके कारण धर्म की आभा है अशोक जी अगर नकली सिक्के होंगे न सारे बजार में तो बात नहीं बनने वाली नकली तो असली के बल पे चलता है आप सारे असली सिक्के हटा दो तो नकली भी चल नहीं पाएगा तो वो जो सच संत महापुरुष हैं उनकी बल पर धर्म का जो है वो जो प्रकाश है वो है तो ये सारा बातावण बना फिर देश के अंदर ये जो धर्म निर्पेक्ष्टा के नाम पे चला जो अपने को गालियां देने अपने आपको कोसन है बस दूसरों की तारीफ करने है ये बिल्कुल दुष्परिनाम है कि हर चीज में संदेह से हर चीज को देखा जाने लगा अब जब ये घटनाएं घट रही हैं तो सबके चित्तु द्वेलित हुए सादुओं के जादा हुए सादुओं से जुड़े लोगों के हुए बाकी समाज को क्या फरक पड़ता है ऐसी इस्तितिय तो यह जो मानसिक्ता है ये आने वाले समय के लिए ठीक नहीं है यही मानसिक्ता ने देश के भीभाजन करवाए थे यही मानसिक्ता हमें फिर दुबाया संकटों में खड़ा करेगी तो एक ही बात मुझे लगती है कि अगर हमारी विद्या सिक्षा नहीं मैं कह रही हूँ सिक्षा तो डिगरी हासिल करने के लिए डिगरी आपकी नौकरी के लिए नौकरी आपकी रोजी रोटी के लिए इसमें तो जिन्दगी और जीवन का सवाल ही नहीं पैदा होता है जीना और जिन्दा रहने में तो फर्क होता है न तो जीने की बिदा तो सिखाई नहीं जा रह से अपने धर्मगरंतों का अवाहन करें व्यक्ति पूजा छोड़े इश्वर की भक्ति करें और गुरू तो वो होता है जो आपके वीतर के गुरू तक्तों को जग्रत कर दे और ऐसे गुरू इश्वर की क्रपा से धर्ती पे सदाईव रहते हैं उनके चर्णों का अश्रय ल रिया था और वो भगवान कृष्ण से युद्ध करने के लिए चल दिया था तो हर यूग में ये सब चलता है उतार चड़ा होता है और ये तो फिर गोर कल यूग है लेकिन सबसे बड़ी बात जो है मुझे जो लगती है वो ये लगती है कि हिंदू समाज अपने विश्यो को लेके बहुत इस्पस्टता नहीं रखता इसकी वजह से वो जल्दी उपराम होता है और ये उसकी उपरामता उसके अस्तित्व के लिए उचित नहीं है अच्छी नहीं है इसलिए इस्पस्टता होनी चाहिए और हमारे को अपनी बातों को लेके दरता होनी चाहिए और द तब होगी जब हमारे को सपस्टता होगी यह दोनों बातें जुड़ी हुई है इसलिए असुलों और धार्मिक मुद्धों के प्रती सपस्टता ही हमें धर्म के प्रती दिड़ता और निस्ठा देगी उसकी बहुत बड़ी जरूरत है हम बहुत बार कभी साशा से परे लेकिन सब लोग बड़े व्यस्त होते हैं इस बंडारे में जाया है उसे बंडारे में जाया और यह लिफाफा दे रहा है तो लगता है यहां भी बात बनने वाली है नहीं तो भी हमारे जैसे लोग भी चुपी बैढ जाते हैं क्योंकि कुछ करतों सकते नहीं बहुत बार जिंसे आशा है उन्हें करना चाहिए निश्चित रूप से निर्दयों में भी पीड़ा होगी और यह पीरा सामुरी कौनी चाहिए जब पीड़ा सामुरी ऑजाती है जब सबस्खें हो जाते है तो पिर जंता ही दर्ध की दभा बन जाती है वियस जी पीड़ा सामूइक हो इसके लिए भी प्रकार की सपश्टता चाहिए तो ये सब वो मुर्गी पहले की अंडा पहले वो बात कहीं ने कहीं मुझे लगता है थोड़ी सी आ जाती है और द्रड़ता तब आएगी जब सपश्टता होगी और विद्या के महत्यों के बारे में जो आपने बताया तो अभी हम जाएं और आप हमेशा आशावादी द्रश्टी कोन के साथ जीवन को अपनाती है और अपनाने की सीख भी देती है तो क्या आपको लगता है जो हमारा राजनितिक भारत है और जो आध्यात्मिक भारत है उनके बीच में ये जो एक अंतर है जो कि स्वादीनता के बाद से भी बलकि थोड़ा बहुत पहले भी रहा होगा पर अभी विशेश रूप से जो देखा जा रहा है तो हम एक तरफ ये भी बात करते हैं कि भारत विश्व गुरू बनेगा पर भारत है क्या इसके बारे में भी जब हम जैसे आपने दर्म निर्पेक अक्षता के संदर्व को लेके चिन्तन बारत में चलता है तो यदि आप भगवान के नाम और शदा के साथ में संसकारों के पारंपरिक चिन्तन की बात करते हैं तो आप पिछड़े हो जाते हैं ऐसा कई बुद्दी जी अस्थापित कर देते हैं ऐसा लगता है पर मुझे लगता है दीरे-दीरे समय बदल भी रहा है कुछ इस पश्रता की तरफ हम बढ़ भी रहें पर इस दिशा में और अधिक गती से और जो सामुईक्ता है उसके साथ में ये वाला जो एक सार्थक जीवन को अपनाने का भाव है और आपके सन्नीदी में मैं ये आवसर लेलों कहने का कि भारत और सनातन संस्कृती नकेवल भारत के उठ्थान बलकि पूरे विश्व के कल्यान के लिए यूं आवश्यक है क्योंकि मूलते हैं तो मानवता और जो समेदना है और सबको अपनाने वाला जैसा उद्दात बाव इस संस्कृती के साथ प्रवाईज हो और मुझे कुछ करने की दुरूत है नहीं ऐसा है कि जो वर्तमान अभी संदर्व है तो इसमें जो भारत की बिना रही जीने की उसको पूरे विश्व के अंदर उसका उसकी दृष्टी बाटी जानी चाहिए तकनीकी मेक के मामले में हम विश्व गुरू बनने वाले नहीं हैं समय की प्रतिबद्धता के बारे में भी हम कभी कोई विश्व गुरू बनने वाले नहीं है लेकिन हमारी धर्ती ने जिन महापुर्शों को जर्म दिया उनके जीवन की यादा अभी भी इस धर्ती की मिट्टी में है अभी भी हमारे पास बहुत सारी वो चीजें हैं जो सारी मनुश्यता को जुरूरी है कि उन्हें वो प्राप्तम, वो है जीवन को जीने की विधा, आप देखिए कि आप अगर प्रकिरती की दृष्टी से भी देखो, परियावरण की दृष्टी से भी देखो, तो हमारे यहां जो जीने का तरीका है, वो सारे विश्व को अपनाना पड़े, वो चाहे भोजन के प्रकार हैं, वो चाहे वस्तूओं के प्रियोग करने के प्रकार हैं, वो सब सारी दुनिया को सीखने चाहिए, एक तो मेरी जिग्या सा ये थी, कि जब जब आपको सुनते हैं, तो ऐसा लगता है आपने बहुत अधिक अधियन भी किया होगा, और जो शब्द चयन आपके रहते हैं, वो एक भाषा का जो लालित है, वो भी उसका रस भी हम तक पहुँच रहा होता है, तो मेरे प्रिशन ये पहला वाला और इसके बाद दूसरा हो, पहला प्रिशन आप बहुत अधिक पढ़ते हैं क्या, और दूसरा, ये कैसा समय आपके जीवन में रहा होगा, ज इससे की आपके बीतर इस पश्टता उजागर हो गई हो, अपने बारे में, अपने साधना पत्थ पर आगे बढ़ने की दृष्टी से, ऐसा कोई ख्रण जब आप प्रारंबिक काल में रहे हों, गुरू महाराज के चरणों में आप गए और साधना में रत रहे होंगे, ऐस जी ऐसा था कि मेरे गुरुदेव ने हमेशा मुझे का कि रितंबरा तुम अपनी बात को बहुत अच्छे से कहती हो, तुम बूल लू और मुझे लगता था कि गुरुदेव ठीक नहीं कहते हैं, जब वो मुझे कहते थे कि तुम ने जो जो ज्यान में अनुभव किया उसे जाके बोलो, तो मुझे लगता था जैसे वो मुझे सूली पे चड़ने के लिए भीज रहे हैं, और गुरुदेव मुझे कहते थे कि नहीं तुम में बड़ी संभाव नहीं, और वो ही वाली बात है कि हमारे जैसा अनिगर पत्थर, एक पार्खी और एक ऐसे मुर्तिकार के हैं, तो मेरे गुरुदेव ने मुझे तराश्या, व्यास जी, मुझे पढने का शौक है लेकिन कोई भी आस तक एक भी किताब ऐसी नहीं जिसको मैंने पूरा पड़ा हूँ, मेरा वैसे देखा जाए तो आसपास किताबे रहती हैं, पर कोई किताब नहीं जिसको मैंने कभ जीती हूँ, वो मेरे रोंग रों में होता है, तो फिर वो मेरी बाही से निकलता है, मैं मैं उसको उस विशे को अनभूत विशे मेरा मतलब जिया हुआ विशे, मेरे रोंग रों में से निकला हुआ विशे, तो और दूसरी बात यह है कि मैं जो है वो जैसे कि कभी-कभी व तो विरवर्तमान के संदरव को अब दूब जाना वो फिर मेरी प्रवरत्ती है या गुरुनेर की करपा है और ये भी लगता है व्यास जी कि इश्वर में जिससे जो करवाना होता है उसको वैसा कुछ दे देते होंगे तो उनी का प्रशाद है ना तो मेरी कोई साधना है ना तो मेरा कोई पुरुशारत है और आपको सच बताऊं अशोक जी मेरे जैसा अस्तव्यस्त बंदा कहीं मिलेगा नहीं विचारी संस्था भी रो रही है कि कहां पल्ले पड़ गई है साधवी तो कोई ढंक के लोगा है जो संस्था का उधार करे तो आपके भी माध्यम से मैं स सारे सब का वाहन करती हूं कि सब लोग परमशक्ती पीट के काम को बिवस्थित करें क्योंकि जहां जो जो चीज साधू के हाथ में होगी वो बिवस्थित तो नहीं हो सकती ऐसा ही मैं अनुभव करती हूं तो मैं समझती हूं कि जैसे अब आप हो आपकी विधा है कि आप अ ना मैं कुछ हो ना तुम कुछ हो उसने जिससे जो चाहा है उससे वैसा काम लिया है और काम लेना है इसलिए वैसा बना भी देता है बहुत बहुत सुन्दर आपने कहा और जैसे आपने कहा कि आप अस्त व्यस्त हैं तो हो सकता है वस्तु हैं आपके आसपास कोई-कोई अस्त जाता है इसमें तो कोई दो राए नहीं है जो दीदी माह का संबोदन है उसका भी विशेज महत्र है जो माह वातसल यह उसके साथ बीधी जुड़ जाता है तो एक महत्री का भाव आ जाता है यानि आपके वेक्टेत्य से सभी को मिलती रही है और मिलती रहे, ऐसी बहुत-बहुत आभार के साथ में आपने इतना समय हमारे साथ बातचीत के लिए निकाला, मेरे लिए तो ये विशेश आनन्द का अनुभव और कृपा का अनुभव रहा और हमारे दर्शिकों के लिए भी निश्यत रूप से रहे गए, और चलते-चलते विशित्रता का दर्शन कीजिए, दर्शन कीजिए कि अभी बहुत सब कुछ वातावन शुद्ध है, ऑक्सीजन बढ़िया है हवाओं में, तो भी मास्क लगा के चलना पड़ रहा है, और घर के अंदर बैटे हैं, बढ़िया कुक हैं, अच्छे से बना सकते हैं, पर दोस् दिखिए कि हम धर्ती के महमान हैं, धर्ती के मालिक नहीं हैं, इसलिए मालिक बनके नहीं जीना चाहिए, महमान बनके जीना चाहिए, क्योंकि कुद्रत कभी भी इन विचित्रताओं का दर्शन करवा सकती हैं, इसलिए अपनी मर्यादा में भी रहें, और प्रकृती की मर्य जादा का भी लंगन ना करें, बस इतना ही निवेदन करती हुई, मैं सब की स्वास्थे के लिए, अपनों के लिए, आपके लिए, सब के लिए, मंगल भावना प्रेशित करती हूँ, सस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, लंबे समय तक जियो, और हमारे अपने धर्म और संस्क प्रक्रती, सनातन के संभाहक बन के जियो, ताकि जीवन की सार्थकता का स्वाद मिलता रहे. बहुत बहुत धन्यवाद, आज हमारे साथ भारत से जोड़ी दीदी मारितमरा जी, उनका पुन्या-पुन्या, कोटी-कोटी आबार व्यक्त करते हुए, वो जो सारी बाते हैं, मर्यादा के सार्थ जीवन को अपनाने की, और प्रक्रती का सम्मान करने की, वो हमारे साथ ब गिर जाख गिर, जाख भी ट्ह जाइब के सार्थमतुनें फिह उनकादाने की, बहुती दीक्याद, विन हमारे सायाद, disposu हैं, इस्माने की, त PF मोएबारत वो जाओे सारी चावट आप़ की, प्रक्रती क्याद, क्रद्च काम भीर, त्र बाग्स, यह ठाग्ण, पक्रत।,